हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएँ।
सुनीत कुमार ने लिखा है कि हैरत तो हो रही है तुम्हारी तलाश पर, इस दौर में तुम अहले वफा ढूंढ रहे हो और तकते रहते हो तुम आसमान को हमेशा, आतिश बताओ कुछ तो कि क्या ढूंढ रहे हो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से संपूर्ण हिंदी साहित्य इतिहास को प्रश्नोत्तर रूप में हम जो टेस्ट सीरीज चला रहे हैं उसके भाग संख्या नौ के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो को आपको लाइक कर देना है और उन तमाम मित्रों तक शेयर कर देना है जो भी नेट की फर्स्ट ग्रेड, nvs, kvs इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं। व्हाट्सअप, फेसबुक जितने भी आपके ग्रुप है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें आप। शुरुआत करते हैं, इसके बाद में भक्तिकाल के प्रश्नों की शुरुआत करेंगे हम। एक थाल जन्म एक थाल मरण, ये कथन किसके बारे में प्रसिद्ध है? चंद बरदाई और पृथ्वीराज चौहान के बारे में। ऐसा माना जाता है कि इनका जन्म भी एक दिन हुआ था और इनकी मृत्यु भी एक ही दिन हुई थी। बाबू गुलाब राय ने पृथ्वीराज रासो को क्या कहकर पुकारा है? स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य। बाबू गुलाब राय पृथ्वीराज रासो को स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहकर पुकारते हैं। वहीं हम बात करें कि बाबू श्याम सुंदर दास व उदय नारायण तिवारी ने पृथ्वीराज रासो को क्या माना है? विशाल वीर काव्य माना है इन दोनों ने। अगला प्रश्न, आचार, रास, फागु और चरित ये सभी क्या हैं? तो ये सभी रास साहित्य की शैलियाँ हैं। आगे बढ़ते हैं। हरिचंद पुराण के रचयिता हैं जाखू मणियार। अगला प्रश्न, सर्वप्रथम ब्रज और अवधि को मिलाकर काव्य रचना करने वाले कौन थे? अमीर खुसरो थे, जिन्होंने सर्वप्रथम ब्रज और अवधि को मिलाकर काव्य रचना की थी और इनको हिंदू इस्लामी समन्वित संस्कृति का प्रथम प्रतिनिधि कवि भी माना जाता है। पूछा जा सकता है कि हिंदू इस्लामी समन्वित संस्कृति का प्रथम प्रतिनिधि कवि कौन है? तो वो है अमीर खुसरो। अगला प्रश्न, रोड़ा कविकृत राउलवेल में कितनी बोलियों के शब्द मिलते हैं? तो इस कृति के अंदर सात बोलियों के शब्द मिलते हैं, जिनमें जो प्रधान है वो है राजस्थानी। तो ये प्रधान बोली कौन सी वो भी पूछा जा सकता है, तो ये भी ध्यान रखें आप, राजस्थानी बोली प्रधान है इनमें। वर्ण रत्नाकर के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं वर्ण रत्नाकर के ज्योतिरीश्वर ठाकुर, और ये गद्य में रचित है ये जिनकी रचना, और इसे मैथिली का विश्वकोश भी कहा जाता है।
अगला प्रश्न, स्वयंभूकृत पौमचर्यो में किसके चरित्र का वर्णन किया गया है? भगवान श्री राम के चरित्र का वर्णन मिलता है पौमचर्यो चरियो के अंदर, और वहीं इन्हीं की कृति है रिटमेणी चरियो, इसके अंदर किसका वर्णन मिलता है? भगवान श्री कृष्ण का। तो पौम चरियो के अंदर भगवान श्री राम का और रिटमेणी चरियो के अंदर भगवान श्री कृष्ण का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न, शिव सिंह सेंगर ने अपभ्रंश का भवभूति कहकर किसे पुकारा है? पुष्पदंत को। शिव सिंह सेंगर ने अपभ्रंश का भवभूति पुष्पदंत को कहा है और महापुराण रचना के कारण इनको अपभ्रंश का वेदव्यास भी कहा जाता है। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक कर दें और सभी मित्रों को शेयर कर दें।